हेलो एवरिवान कैसे हैं आप सब आई होप आप सभी एकदम अच्छी होंगे चांदी के बर्थन और चांदी के जेवर घर पर आसानी से कैसे साफ करें तो उसका वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ तो मैं यहाँ आपके साथ बहुत ही बढ़िया मैथट शेयर करूँगी इस मैथट का यूज करके आप बहुत ही जल्ली और आसानी से चांदी की जेवर और चांदी के बर्थन साफ कर सकेंगे मेरे सारे टिप्स और ट्रिक्स वाले वीडियो हैं जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ मेरे खुद के ट्राइड एंट टेस्टेड हैं और जब मुझे इसका अच्छा रिजल्ल मिलता है तो मैं ये वीडियो बनाती हूँ बस मेरे लिए वीडियो बनाने का यही मक्सद है कि आप लोगों को शही इनफोर्मेशन मिल सके तो इस वीडियो को इन तक जरूर देखेगा अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिएगा तो मैं यहां आपको कुछ चांदी के जेवा दिखा देती हूँ यह पायल है जो की बदरंग हो चुकी है यह चैन है आप देख सकते हैं इसका कलर कैसे फीका पड़ चुका है इन सभी की हालत को हम सुधारेंगे और बिल्खुल नए जैसा बनाएंगे तो चली वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूँगी यह कोलगेट पाउडर है जिसका मैं यूज करने वाली हूँ तूत पेस्ट हो या कोलगेट पाउडर दोनों ही बहुत बढ़िया और एफेक्टिव विजल देते हैं और चांदी बहुत ही अच्छे से साफ हो जाती है हम इसमें थोड़ा सा पानी मिला लेंगे और गाला सा पेस्ट तयार कर लेंगे इस पेस्ट को जो सबसे गंदी वाली पाईल है और चेन हैं कोट कर देंगे तो यहां पर मैंने डुबा दिया है पाईल की एक एक डिजाइन तक यह पेस्ट जाना चाहिए तो चमस का यूज मैं कर रही हूँ अब हम इसको 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे थोड़ा सा सूखने के लिए 15 मिनट बाद हम देखते हैं तो यह कुछ इस तरह से सूख गया है खुब अच्छे से कोट हो गया है तो अब यह पायल, कमर बंद और चैन अच्छे से हाथ से रगड लेंगे आप देख सकते हैं हलकी हलकी सफेदी आ रही है थोड़ा सा पानी और लेकर इसे अच्छे से रगड़ेंगे तूद ब्रश तो हम सब के घर में होता ही है कोई भी पूराना तूद ब्रश ले लीजे उससे हम हलका सा इसको साफ करेंगे हलके हातों से जिसे चैन के अंदर की जो डिजाइन होती है आच्छे से उसकी गंदेगी निकल जाए हलका सा पेस्ट जो कटोरी में बचा हुआ है वो भी आप ले लीजिए हम हलका हलका पानी दा कर ऐसे साफ कर लेंगे ये देखिए जड़ा सा मैंने साफ किया गंदेगी आजसानी से निकलने लगी है इसी तरह जो चैन है इसको भी ब्रश की साहता से आगे पीछे दोनों साइड अच्छे से साफ कर लेंगे जहां थोड़ी से गंदेगी है महापर ब्रश से रगड़ दीजिए ब्रश से पायल बहुत ही अच्छे तरीके से साफ हो जाती है और पायल के पीछे का हिस्सा भी साफ हो जाएगा क्योंकि वो इसकिन से ज़दा टच होता है तो वो हिस्सा ज़दा तर गंदा ही रहता है मैंने दोनों साइड अच्छे से साफ कर लिया है पानी लगा लगा कर ब्रश कर दिया है मैं इसको पानी से हलका साफ करके दिखा रही हूँ तो देखिए बिल्कुल जादू की तरह रिजर्ट मिला है न ये पायल बहुत ही ज़दा साफ हो गई है पर अभी इसको हम बिल्कुल बाजार वाली चमक देना बागी है इसको कपड़े से पोच लेना है इसके बाद थोड़ा सा कोल्गेट पाउडर लेना है और इन पायल और चैन को अच्छे से पोलिश कर लेना है कोल्गेट पाउडर से बिल्कुल ऐसे लगड़ लेना है पहले ये बिल्कुल ग्रे ग्रे हो जाएगा वाइट कलर का ये कोल्गेट पाउडर होता है लेकिन बाद में ये बिलकुछ ग्रे कलर का हो जाएगा बहुत साफ हो जाएगी ये पायल विस्पास मानिए एक बार ये मैथट अपलाई करेंगे तो चांदी के जेवर आपके एकदम चकाचक हो जाएगी फिर ब्रस से हम जार देंगे जो भी पाउडर है आगे पीछे दोनों ही तरफ से हम इसको अच्छे से साफ कर देंगे फिर एक कपड़े से इसको अच्छे से पोस देंगे पानी से धुलने की कोई जरूत नहीं है ब्रस की मदद से पाउडर ज़र जाता है जो भी गंदगी है वो निकल जाती है एक बार चाहे तो ब्रश और मार सकते है और चैन भी आपकी इसी तरह साफ हो जाएगी जैसे पाउडर को हमने किया है वैसे ही चैन को भी अच्छे से पोलिश कर देंगे तो देखिए कितनी ज़्यादा चमक रही है यह पाईल तो लग रही है ना बिल्कुल नई जैसी आपको विश्वासी नहीं हो रहा होगा कि यह वही गंदी सी पाईल है जो बिल्कुल अब चमक गई है तो यहाँ पर आप चैन को देखिए कितनी चमक रही है नई सी हो गई है तो पायल चैन बिल्कुल साफ हो गए है तो आप भी बिना मार्केट जाए बिना रुपे लगाए घर पर आजानी से पायल को एकदम चका चक चमका सकते हैं इस मेथट से तो फ्रेंस ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ आपको यूसफूल और अच्छी जरूर लगी होगी अपने फ्रेंस और फैमिली में जरूर से जरूर शेर कीजेगा जिसे ये टिप्स उनके भी काम आ सके थैंक्स फॉर वाचिंग प्लिस सब्सक्राइब दी चैनल और प्रिस द लाइक बटन और शेर दिस वीडियो इस रिली मेक में हैपी जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में नए इंफोरमेशन के साथ